अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लीजिए अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा ठीक है फ्रेंड स्टार्ट करते हैं फिर तो यह है आज का आपका जो NCRT का सेकिंड चैप्टर है आपका क्लास फिफ्ट का जो आज हम लोग डिसकेस करेंगे क्या है यह स्नेक चार्मर इस्टोरी यहां पर कुछ पॉइंस है कुछ वर्ड्स हैं जो मतलब आपके जानना जरूरी क्या है इस चैप्तर में वर्ड यूज़ किया है काल बेलियाज अब काल बेलियाज किसको किहते है हम ल वाला आपका क्या कहलाता है बीन कहलाता है फिर आपका नाग गुम्फन अब नाग गुम्फन काफी इंपोर्टन पॉइंट है यह अब पिक्चर के तुरू यह जो जाद उच्छे से याद रख पाएंगे कि यह जो है ये पिक्चर ही आपकी अपकी पिक्चर ना गुमफन की पिक्चर है ठीक है फ्रेंड्स आगे देखते हैं क्या है इसमें पॉइजनेस स्नेक्स इन इंडिया तो आपका ये इससे आपका क्वेस्चन जो है आपका सीटेट में आया हुआ है तो थोड़ा सा हम लोग इसको ध्यान से करते चलेंगे अराम से आप मनलब स्टोडी की तरह सुनो याद हो जाएंगी चीज़े अराम से बहुत तरह की स्नेक्स पाये जाते हैं इतने जो हमारी कंट्री में जो इतने साप पाये जाते हैं उसमें से सिर्फ क्या आपके चार टाइप के ऐसे स्नेक्स होते हैं क्या होते हैं जहरीले पॉइजनेस होते हैं कौन-कौन सी होते हैं कोबरा हो गए आप का पूंग्तों मुपका क्या डिशय मंगनू मुटसों दुबंबोह्या भी कहते हैं इशे म्हीं पून क्या ते are box on corsex case जिसको हम अफौही कहते हैं यह चारो स्नेक्स आपके यह होगी आपका कोब्रा, यह तो आप लोगों ने बहुत देखा होगा, मतलब जो हम लोग मुवीज देखते हैं, हिंदी मुवीज, उसका मतलब यह ओल टाइम फेवरेट साफ है, इस तरीके से दो इसमें डॉट होता है, और जो मुवीज आती थे ला, मैं आगें तो सपेरा टाइप्स, उसमें आपका यही वाला साफ हमेशा मतलब आप लोगों ने मुव जो साफ होता है, उसके क्या होता है, तो इसके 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 क्या होता है, यानि कि जहरी जो दात होते है, उनको हम क्या कहते है, फैंक्स कहते है, वें इस बाइट साफ होता है, तो उन फैंक्स इसके थुत है कि एक परसन की बॉड़ी में उसका पॉईजन जाता है हैilar is a medicine for snakes bites medicine is made from the snakes poison and is available in all government hospitals जो snake कातने पर a medicine दी जाती है वे आपकी गॉऌबेने ऑपकी position में आपकी आपकी मिल जाती है और किससे बनती है वो आपकी snakes directed that makes the snake जहर काटता है तो वही वाली कहानी है यह ठीक है देख लेते हैं आगे जो इसका फैंग की जिसकी में बात कर रही हूं आपकी जो तू होलो टीट की में बात कर रही हूं तो आप देख सकते हैं यह जो सांप होता है इसके यह दो आपके यह दो होलो टीट होते हैं जिससे की व और फिर वो इमन की बॉडी में इंसर्ट कर देते हैं और इस तरीके का कुछ आपका सांप का निशान बन जाता है पिक्चिर्स के तुरू आप अच्छे से याद रख पाएंगे इसको यह आपका निशान बन जाता है सांप के काटने का जो स्कीन होती है यहां से निकल जाती ह सांप को पहचान लेते हैं जो सांप की बाइट होती है काटने का निशान होता है उसको देखकर कर सकते हैं किस तरह के सांप ने काता है जो सपीरा लोग होते behaviors गाके वि Нап आतो है कि विक्टा चाहको देटुटत का क्या लोग होता है कि जब शादी होती है तो वो इसको क्या करते हैं स्नेक्स गिफ्ट में देते हैं स्नेक्स होते हैं वो क्या होते हैं आपके जो किसान होते हैं एक तरह से उनके क्या होते हैं दोस्त होते हैं क्यों कैसे जो स्नेक्स होते हैं वो क्या करते हैं एट दा रैट्स इन दा फिल्ड वो इंस् cleaning आपे इंस्ट्रूमेंटेफे कि डॉखे अन्यमेट बने हैं या निम गोल रिटा जो तो से दिखेश हैं इसमें नेक्स आपका आपका लेशन थी इसमें है आपका from tasting to digesting, यानि कि खाना चखने से लेकर के digest होने तक कौन-कौन से points आपके जो है, वो important है देख लेते हैं एक बार के लिए तो इसमें आपका क्या है friends यह देखें, digestion begins in the mouth अगर digestion की हम बात करें, वो कहां से start होता है, हमारे मूँ से start होता है ठीक है, our food is mixed with a fluid called sliva जो हमारा खाना होता है, वो हमारे मूँ में जाने के बाद में, किसके साथ एक fluid होता है, जिसके साथ भो मिक्स होता है और उसके बाद वो पच्चता है, तो हमारे mouth से start होता है, हमारे जो टेस्टिГ होता है वो sliva होता है, जो sliva बनता है यहां यहां और यहां जो आपका टंग का जो बिलकुल यह बिलकुल एंटरंस जो पार्ट होता है वो आपका क्या है स्वीट सीजों को जादा तर करके महसूस कर पाता है जो स्वीट टेस्ट होता है उसके लिए संसेटिव होता है जो आपका मिडल पार्ट होता है यह आपका स नेक्स देख लेते हैं इसमें क्या है आपका, our stomach temperature is about 30 degree Celsius, जो हमारा पेट का जो तापमान होता है, जो खाना पचाने के लिए जरूरी होता है, वो आपका कितना होता है, आपका 30 degree Celsius होता है, पेट के अंदर का जो तापमान होता है, कितना होता है, 30 degree Celsius होता है, our sense of taste and smell are interlinked, कैसे होते हैं, therefore we cannot taste food properly when we have cold, अगर ये question आजाता है, कि अगर cold होने पर, हम food को properly taste क्यों नहीं कर पाते हैं, तो आपका answer होगा, क्योंकि आपका जो taste and smell जो होते हैं, दोनों interlinked होते हैं, और जब हमी cold होता है, तो हमारी नाक ब्लॉक हो जाती है, और हम क्या करते हैं, उसको smell नहीं क कर पाते हैं, उसको इतना जाधा, the juice in our body is acidic, बहुत important line है, जो हमारे body के अंदर जो juice होता है, वो acidic होता है, अमली होता है, ये आपका आया हुआ question है, सीटेट में, हम आगे इसको discuss भी करेंगे, आप याद रखेंगे, हमारी body के अंदर का juice होता हो क्या होता है, acidic होता है, ठीक ह next है about काला हंडी in Udisa, Udisa में काला हंडी नाम की जगह है, most rice grows in काला हंडी district, जो rice की फसल होती है, जो चावल की फसल होती है, वो सबसे जादा आपकी कहा होती है, काला हंडी district में होती है, Udisa में, ठीक है, rice is even sent to other state from here, यहां से rice चो होता है, वो दूसरे रज्यों में बेजा जाता है, in the same काला हंडी, there are many poor people like गोमती, यहां पर गोमती की एक स्टोरी दी गई है, उसी की तरह इतना यहां पर धान होने के बावजूद भी, इतना चावल होने के बावजूद भी, कि दूसरे देशों में चावल जाता है, उसके बावजूद भी यहां पर क्या है, आपका है, अत्रियापुरम टाउन आपका, कहां पर है, आपका आंध्रप्रदेश में है, मामीडी तंड्रा यहां पर एक वर्ड यूज किया गया है, मामीडी तंड्रा क्या होता है, आम पापड को बोला गया है, मामीडी तंड्रा कहां पर बोला जाता है, अत्रियापुर अगर इसकी बात करें हम आम पापड़की तो यह कितने हफते में तयार हो जाता है चार विक्स में रेड़ी हो जाता है muslin cloth is used to strain the mango pulp जो हम इसको बनाने के लिए जो mango का एक आम का एक pulp बनाते हैं उसको हम लोग चानने के लिए muslin cloth यूज करते हैं एक कपड़ा यूज करते हैं आपने देखा भी होगा आप लोगों के घरों में वाइट कलर का कपड़ा होता है जो आल्मोस्ट ट्रांस्परेंट होता है बिल्कुल उससे हम लोग क्या करते हैं उस आम के pulp को चानते हैं rdds dave protocols के बारे में भी होता है सब्सक्राया जाने निकाला निक्स देख लेते हैं और पिकल्सक्राया लें पिकल्स औरुम के सेद्liers बारे में कपड़ा उसा करतें पिकल्सक्राया झेद क साया हूँ है तो दिखीछिए इसको बिपोर फिलिंग विद पिकल या आपका ये जार होता है मैं इसके जिससे ऐने जार होता है, जिसमें कि हम आचार को लुए जो आपका डूकल्स कारी होता है पूछा हुआ क्वेस्टन है कि ग्लास के जो जार होते हैं पिकल के लिए उसको दूप में क्यों सुखाया जाता है तो आपका आंसर क्या होगा कि आपको कोई मौस्चर ना रहे अब यह आपका है फूड आइटम से आपको जो मिल्क है उनको अगर आपको किस तरीके से आप उ क्या करेंगे हम लोग उसको हम रैप कर देंगे डैंप क्लॉथ एक गीले कपड़े के अंदर में रैप करके रख सकते हैं जिससे कि वह जाधा टाइम तक चलेगा ओनियन और गार्लिक आपको कीप इट ड्राइ ओपन प्लेस ओनियन और गार्लिक आपने देखा भी होगा कि जो प्याज होता है और जो आपका लेस्न होता है उसको हमाटनो क्या क recom टाथे जो आपका सबसे बड़ा बीज होता है वो आपका mango का होता है और गेकमन सेट में आपका जो गिवन है वो आपका है mango largest और smallest seed आपका है क्यूमन सेड में ळबापके पीपर में याता है थो में ab capsule चलेंगे इनके कोई पैर नहीं कि चल के चले जाते हैं कैसे spread हो जाते हैं birds डैनिमल जो पक्षी होते हैं जो जानवर होते हैwide उगया स्पटराह स्प्रपैट हो जाते हैं पिच्चर प्लांट, नेपेथनीज जो होते है आपका, एक पिच्चर प्लांट है यह, क्या है इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं, there are some plants which trap and eat frog, insects and even mice, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं, जो क्या करते हैं, आपके, eat, खाते हैं, trap कर लेते हैं, और फिर खाते हैं किसको frog को, यानि की mandak को, insects को खाते हैं, कीडों को, और इवन वो चूहों को भी खा जाते हैं, कुछ इस टाइप के plants होते हैं, पिचर प्लांट, नेपेथनीज इस वन सच प्लांट, पिचर प्लांट जो होते हैं, वो भी कुछ इस टाइप का ही प्लांट होते हैं, अब देख सकते हैं, इंसेक्स को खा जाता है, कीडों को खा जाता है, ये, it is found in Australia, और इंडोनेशनिया में ये पाया जाता है, इंडिया में ये कहां पाया जाता है, आपका मिघाले में पाया जाता है, इंडिया की बात करेगा, अगर ये, तो आपका यह कहा पाया जाएगा मिगाले में पाया जाएगा बाकी जग अगर पूछे तो ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेश्या में पाया जाता है ठीक है इसके अंदर एक बहुत ही attractive smell होती है जिसकी वज़े से किसको insects को क्या करता है अपनी तरफ ठाफ है वेन insects land on the mouth on the plant he trapped and cannot get out what a way to hunt जब insects इसके उपर आगे बैठती है, इसकी समेल को सूंग कर गे तो ये क्या करता है, उनको trap कर लेता है और अपना या माउट का इसका अपने में अपने सुना होगा, इसके बारे में जैसे आपका सेंडल होता है इसमें इस तरीके से लगाया जाता है, ये टेप होती है, इस त में देखा होगा, this happened in 1948. 1948 में ही हुआ है, once did George Mestal came back from a walk his dog. मैं इसको बता देती हूँ, George Mckel is walk and his dog लेकर लेकर आ रहा होता है. तो कुछ बीज देखता है, कि उसके डॉक्स के ऊपर बीजुपके हुए है, उसके कपडों में वी स्टिको रखे हैं हो, तो देखता है कि किस टाइप के जो कुछ वो अबसर्व करता है कि सीड्स, Microsoft से देखता है वो उसको कि यह सीड्स चो है वो है कि एक्चुल में He saw that seeds has minute tiny hooks with got stuck to cloth और फर वो देखता है कि जो seeds है उनके अंदर कुछ tiny hooks है जिससे कि वो क्या है वो stuck हो रहे है उसके कपड़ों में इस तरीके से तो उसके दिमाग में idea आया यह velcro बनाने का He made a material with similar tiny hooks that would stick तो उसने इससे idea लेकर के यह velcro बनाया जिससे कि चीजें इस तरीके से stick हो सकती है तो velcro is used to stick together many things किस चीज के लिए use होता है cloths में यूज होता है आपको उसको इस तरीके से stick करने के लिए shoes में आपने देखा ही है हमेशा यह sandals मतलब हम लोग उने सबने ही पहने है bags होगे आपका bags में भी होता है belts में होता है even यह और many more things में आपका यह होता है what a way to look inspiration from nature मतलब की देखिया आप nature को देख करके किस तरीके से एक बंदे में inspiration आया कि उसने यह चीज जो है seeds को देख करके बना दी है तो यह वेलकरो की कहानी हुई आपकी next देख लेते हैं who came from where तो कौन सी चीज जो है आपकी कहां से आई है इसके बारे में इस chapter में थोड़ा सा है कि जो आपका tomato है potato है और green chili है यह तीनो चीजें आपकी हमारी south america से आई हुई तीनो सबजिया है आपका tomato आपका आलू और आपका green chili मिर्ची जो होती है pea and cabbage आपका यूरोप से आया है coffee bean and lady finger जो भिंडी होती है वो आपकी आफ्रीका से आई हुई है mango, orange, banana, methi, spinach, brinjal और reddish यह तो हमारी इंडिया की सारी की सारी सबजी है तो यह आप याद रखेंगी कि कौन सी सबजी जो है वो कौन से देश से हमारे यहां पे आई हुई है, what की हुई है अब हम देख लेते हैं question किस तरीके से आया हुआ है इस chapter से आपका, naphthanies is a plant which traps and eats frogs, insects and even mice एक पौधा जो कि क्या है आपका, insects को खा जाता है, mice को खा जाता है, frogs को खा जाता है, in our country अब देख सकते हैं हमारी country में, this plant is found in, कहां पाया जाता है, एक पौधा जो कि मेंड़, कीडे यह तक की चुहों को खा जाता है, हमारे देश में यह पाया जाता है अभी अभी हमने पढ़ा है कि अनुराचल प्रदेश है, मेगाले, असाम या फिर उडिसा, आप खुद सोचिए, अभी हमने पढ़ा कि हमारे देश में यह जो है, मेगाले में पाया जाता है, उसके अलावा यह उस्ट्रेलिया और इंडोनेशना मिलता है, लेकिन यह हमारे तरह से सुखाया जाता है, ऐसा आपका क्यों किया जाता है, तो अभी अभी हमने देखा, कि to remove the dust from him, इसमें सिमिट्टी हटाने के लिए, to remove the moisture completely, पूरी तरह से उसमें नमी हटाने के लिए, पिकल्स को टेस्टी बनाने के लिए, या increase their temperature, ठीक है, उनके temperature को increase करने के लिए, तो dust तो हटाने नहीं है, हमें, पिकल्स टेस्टी हमारी ममी बनाएंगी, ठीक है, दूप से होगा नहीं, increase हमें temperature करना नहीं है, moisture को वो completely क्या करता है, आपका सुखा देता है, remove कर देता है, तो ये था हमारा आज का lecture, जिसमें की हमने complete किया है, NCRT के 3 और 4 chapters को एक वीडियो म करें अपने सभी friends के साथ में share करें जो की seated की preparation कर रहे है, thank you, keep learning, keep supporting